जय हिंद आज हम लोग समझने वाले हैं तीथ खेवारे में जिसे हम लोग अपनी भासा में तांत भी कहते हैं इसके बारे में समझेंगे कि यह खराब कैसे हो जाते हैं यह कितने प्रकार क्यों होते हैं यह जो भी हम जिसे दूद की दांत कहते हैं वो कब तूट जाते हैं कित नीर्मान जो होता है कठोर उट्तक से होता है Mais is कठोर्न की तरह होता है थीक है उसके पर चुंत को हम लोग में कब laquelle कieważ यहां से कि क्या करते है तो दाथ के अध्यान को 我們 tô करते हैं और इसकी खराब क्यासे हो जाती है दात तो देखिए एक तो यह फलोरीन गैस के करन खराब हो जाएगी दूसरा अगर आप ज्यादा खटा समान खाते हैं अगर उसका पीछ मान 2.5 से नीचे चला गया तो आपका दात जड़ जाएगा अगर आप 4.5 से नीचे आप ज करते हैं इसलिए कहा जाता जादा समान नहीं खाना चाहिए इंसान गों ठीक है 4.5 से नीचे समान को नहीं खाना चाहिए और एक और तरीका है जिससे दान खराब होते हैं तो अगर आप ज़एदा ज्शा पदार गॉत हुए और वह धीरे दात amen बना देता है जो धीरे धीरे उसमें चिद्र करने लगता है बहुत देखते हुए गाना बच्चा से का दात खराब हो जाता है संड जाता दीरे-दीरे तो वह सब मीठा पदार्थ के कारण होता है चिपचिपा वह पदार्थ होता है वह जल्दी दात से छोड़ता नहीं है कितना भी आप से दात खराब हो दे और घटाम चाहां कुछ तो आपका दात होता है वह कुछ अंग करना बंद कर दो जादा सूजन το-धी इसके बाहरी भाग को हम तो देखेए अब समझते हैं लोग घंटाइन का बना होता है और इसे हम लोग कहते हैं कुछ तरीके से आपको देखने को मिलता है देखे यह जो कैल्सियम एपेटाइट का बना होता है यह सबसे कठोर होता है और इसके अंदर एकदम सूजन होता है जैसे आपको ठंडा समान खाते हुएगा अगदम दात सीहर जाता होगा तो यह आपके इस भाले भाग पर एफेक्ट करता है जिसके कारण आपका दात सीहर दांत का बना होता है जो हमारी जो धात है अशन हमारी के दांत कहते हैं हमारी दात यह बारी टूल में यह दूद तोट जाते है तोटल दूद के दातों की संख्या होती है ठीक है और सम्पूर्ण माना जीवन में जो टूटल दातों की संख्या हो जाएगी वह बावन हो जाएगी चुकि जीवन काल में पूरे जीवन काल में इनकी संख्या 32 हो जाती है कभी कुश्चन पूछ देता है खड़े कुश्चन पूछ देगा यहां से कि बताइए कि माना के जीवन काल में टूटल कितने दात आते हैं तो वह जाएगा बावन ठीक है अब समझते हैं इसके कितने परकार हो दो नहीं चार सब्सद्स समस्राइब। होता है तोटल इसकी संख्या कितनी हो जाएंगे अब आगे चलते हैं आगे हम लोग किनाइन के बारे में समझते हैं यह रदंतक होता है देखिए रदंतक यह जो दात दिख रहा है यह दो लंबा दो दात नीचे निकला हुआ है और दो उपर होड़े हैं उसको हम लोग में देखिए जो भी भूत बनता है खासकर जो महिलाएं भूत बनती है पहले तो देखने में बहुत अच्छा आपके पास आगी तो सुन्दर रहेगे जैसे आपके नस्दिक एक दम चुड़ाइल का रुपधारन कर लेगे उसका जो दात दिखता है यही वाला जो दात होत ठीक है तो वह कोन सा दाम दिखाएगी तो और लोग बुल दीजीगा तुम्हारा कानाई दिख रहां ठीक है तो आप यहां पर समझ गए कि क्या करता है तो बोजन इक क्वाइब होती है वह आपकी चार होती है दो उपर दो नीचे तेखें यह दीख रहा होगा यह होगा ठीक है इससे हम-ड Queensland ऑफित नीचे होता है अपर वाला इसलिए नहीं देती नेचे चारह जो नाक्तनी चारह इसलिए लोग समझते हैं प्रिमोलर देखें यहां पर हम डाइग्राम में भी समझने का प्रयास करते हैं यह जो है आपका इंसाइजर जैसे हिंदी में क्रिंतक कहते हैं इनकी संख्या कितनी है टोटल उपर जो 4 होगा इक और ना है जैसे ऊपर यह उपर भाग हो गया नीचे वाला भ तो चलिए यह समझ के अब आगे चलिए यह देखिए प्री मुलर को अगर चवरनक कहते हैं यह भोजन को चबाता है अब हम लोग क्या करते अभी इतना एडवांस टेकनोलोजी हो गया तो हम लोग इतना टेकनोलोजी के पीछे भाग रहे हैं कि खाना को ठीक से चबाते हैं ज इसके कारण हम लोग का गैस का प्रोब्लम हो जाता है जितना आप खाना को चवाईएगा जितनी ज्यादा लार उसमें भोजन में मिलेगा उतना ही आपके शरीर में पाचन की किरिया होगी बहुत अच्छी तरीके से होगी आपका खाना पज जाएगा कभी गैस की प्रोब् हो रहा है तो हम लोग समझेगे हमारे जीव में आपके में चीक चिस्दात कहते हैं ठीक है इनके संख्या दीक है बच्चों में नहीं होता इसको पहले चवार्ण को पहले उसके बाद पिसने और पिस्टी और चवाईए का लास्ट पोजिसन इसका है यह यहां तक होगा यहां तक इसका मतलब कि फैला हुआ रहाता है ठीक है यह भोजम को एक दाम मिहिन करके पीछ देता है अगर यह अच्छा से काम नहीं करवा रहे हैं जिसके कारण आपके गैस का प्रोब्लम होता है तो इसको अच्छा से आप लोग यूज में लीजिए ठी है ठीक हो से को नहीं होता है इसे हम विजडम करते हैं जिसे हम लोग चहुआ भी करते हैं मभी दांतको मेरे द्वार बनाए गया है यह दाथ में कि यह वाला भाग है इसे हम लोग क्या कहते के लिए अदर का बना होता है लुए यह नहीं गोलाफ यह तो यह वालाध incisar हो गया कि दिखने हो गया और यह वाला जो दोगो दिखरा इदर से दूगो पतलत कितना 5000 कि उपर वाला मिगैंज वेजेशता रूत ननकी अीचे की आज हो डाफ्व होटा है जादा मिठाइपि पहीं यहां इपना नोको है है ज़ल्दी आपका कुश्यन खरे-खरे पूस देता है तो आप लग इसका स्क्रेंश रट ले लिजे और इसे नोट्स बनाते चलिए ताकि आपको कभी दिक्कत न उठे आई होप यह सारी जानकारी अपको अच्छी लगी होगी मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में जाहिंद